लेकिन आप सबको मैं दिल से सलाम करती हूँ। और सबसे पहले तो मुबारकबाद दूँगी Mehak hyderabadi साहब को कि आपने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। और मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगी क्योंकि बहुत सारी बातें मेरे बड़ों ने, मेरे बुज़ुर्गों ने की हैं। मैं तो बहुत बच्चा हूँ अभी और सीख रही हूँ, तालिब इल्म हूँ, तो और ज़्यादा बात कर भी नहीं सकती मैं और वक्त भी नहीं है। तो इसमें Mehak hyderabadi साहब से ऑनलाइन मुलाकात होती थी। ऑनलाइन जो प्रोग्राम है कोविड के ज़माने में, कोविड के बाद हाँ, हमने अपने अदब को ज़िंदा रखने के लिए जो लोग साहित्य के चाहने वाले थे, अदब के जो परस्तार थे, उन लोगों ने ये किया कि मुख्तलिफ़ कुछ ऑनलाइन अपने ग्रुप्स बना लिए और उसमें ये होता था। तो हमारा भी एक उर्दू का एक ऐसा ग्रुप है, बाज़गश्त ऑनलाइन अदबी फोरम है, तो ये लिटरेरी फोरम है। तो उसमें हम लोग एवरी सैटरडे कुछ ना कुछ पर पढ़ते हैं, पेश करते हैं, उसे बातचीत होती है। तो Mehak hyderabadi साहब से वहीं हमको मालूम हुआ कि एक इतना बड़ा उर्दू का शैदाई हमारे शहर में मौजूद है, जो तेलुगु ज़बान से जिनका ताल्लुक़ है, उनकी मादरी ज़बान तेलुगु है, मदर टंग तेलुगु है, लेकिन वो उर्दू के शैदाई हैं। तो उस वक्त मुझे ये जान के बहुत खुशी हुई और आज पहली मर्तबा मैं Mehak hyderabadi साहब से यहाँ मिल रही हूँ, तो मैं बहुत मसरत महसूस कर रही हूँ, खुशी महसूस कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये इतना अच्छा मौका है कि इस इन चार किताबों का यहाँ पे जो है इसकी रिलीज़ हुई है। और भी एक किताब है कहानियों की, दखमा, वो बेग एहसास साहब की कहानियाँ हैं, उसका तर्जुमा भी Mehak hyderabadi साहब ने किया है। साहित्य अकेडमी में है ना साहब वो भी? जी, वो भी आने वाली है अभी। तो Mehak hyderabadi साहब जो है बस अपने काम में लगे हुए रहते हैं और इतनी खूबसूरत कहानियाँ, बहुत अच्छी कहानियाँ इसमें। सबसे पहली कहानी तो हमारी बहुत ही आज के ज़माने की, मतलब बहुत बड़ी फिक्शन राइटर मोहतरमा क़मर जमाली साहबा की कहानी है। उसके बाद वाली कहानी जो है चिरंजीवी, जिसका जिक्र श्रीनिवास साहब ने भी किया था, वो मोहम्मद हामिद साहब मैडम के हस्बैंड, उसे उन उनकी कहानी है ये। फिर इसमें किश्वर साहबा की कहानी भी है, जिलानी बानो की कहानी है, ये बहुत सारी कहानियाँ। और इन तमाम कहानियों में, अच्छा तेलुगु मेरी भी सेकंड लैंग्वेज रही है, मैं भी तेलुगु पढ़ती हूँ, समझ सकती हूँ, लिखती भी हूँ, लेकिन बोलने में थोड़ी सी झिझक है। तो ये जब ये कहानियाँ पढ़ रही थी तो इसमें कहीं भी ये नहीं लगा कि बिल्कुल इसमें पूरा कल्चर जो है अब चूँकि हम मेरे इससे पहले वाले जैसा बड़े लोगों ने भी कहा कि कल्चर इसमें जो है होता है, ज़बान नहीं होती, ज़बान बल्कि कल्चर है तो इसमें पूरा कल्चर मौजूद है। इसमें तेलुगु का पूरा कल्चर मौजूद है। जो कोई सी भी कहानी ले लीजिए आप तो उसमें ये बहुत अच्छा लगा। अब चूँकि मैं थोड़ा सा वाकिफ़ हूँ तेलुगु कल्चर से भी, इसलिए अच्छा समझ सकी। और अब रही बात तर्जुमे की तो तर्जुमा जो है, एक हम लफ्ज़ का तर्जुमा करते हैं, ये सब आम बात है, लेकिन उसका जो भाव होता है, हम शब्द का तर्जुमा कर सकते हैं, वो भाव हम नहीं ला सकते और ख़ास तौर पर ये होता है शायरी में। लेकिन बाज़ प्रोज़ भी ऐसा है कि जिसमें, जैसा कि अभी क़मर जमाली साहबा की जो कहानी है, उसमें एक दो लफ्ज़ हैं, एक उड़ान और परवाज़। तो उड़ान और परवाज़ दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। तो जब एक अच्छा अदीब जो दोनों का मतलब समझ सकता है, वही उसका अनुवाद कर सकता है। तो और ये काम Mehak hyderabadi साहब ने किया है, हम उनको मुबारकबाद पेश करते हैं इस अच्छे काम के लिए। और चूँकि अब अदीब का काम यही है, शायर ने भी कहा है कि मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे, तो इसके ज़रिए, अपने काम के ज़रिए, चाहे वो तख्लीक हो, कोई आ, कोई राइटर एक कहानी लिख रहा है या कोई ट्रांसलेटर उसका तर्जुमा कर रहा है, तो उसका मतलब मकसद यही है कि मेरा पैगाम है मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। वो अपनी कहानियों के ज़रिए, अपने काम के ज़रिए अदब की खिदमत कर रहे हैं और एक अदब को एक ज़बान से दूसरी ज़बान में मुंतकिल करके उस कल्चर को दूसरे लोगों तक पहुँचा रहे हैं जो उनसे वाकिफ़ नहीं हैं। तो ये बात यहाँ पर है। और हैदराबाद के जो उर्दू राइटर्स हैं उन लोगों ने ये महसूस किया कि उस कल्चर को, लिहाजा उन्होंने तेलुगु कल्चर को इसमें अपनी कहानियों में जगह दी और उसको अपना मौजू बनाया और लिखा। और फिर Mehak साहब ने उसका जो है ये तोहफ़ा उन्हें पेश किया कि उसका तेलुगु में तर्जुमा कर दिया। तो ये बात हुई। अब तर्जुमे के ताल्लुक़ से जो अनुवाद है, ट्रांसलेशन के ताल्लुक़ से कई जोक भी मशहूर हैं। तो बातें तो किताबों पे हो चुकी बहुत सारी, तो मैं एक, एक दो एक जोक तर्जुमे के ताल्लुक़ से बोलूँगी, बहुत मशहूर है, जानते भी होंगे लोग कि टीचर ने बच्चों से पूछा कि अंग्रेज़ी में, मैं उर्दू में एक बोलूँगा, तुम उसका अंग्रेज़ी में तर्जुमा करो।
मैंने वो काम किया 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 और करता ही गया। तो बच्चा बोला I done that work done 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 done. तो ये जो तर्जुमे हैं, ऐसे तर्जुमे जो है हंसी मजाक की हद तक अच्छे हैं, लेकिन ये जो डेडिकेटेडली Mehak साहब ने किया है वो तर्जुमे जो है बहुत ही सर पे रखने के काबिल हैं और बहुत ही काबिल सताइश हैं। तो हम इनके लिए जो है बहुत मुबारकबाद देते हैं और ये बहुत बड़ा काम है और उम्मीद भी करते हैं कि आगे भी ये इस तरह के तर्जुमे करके एक ज़बान का अदब दूसरी ज़बान में मुंतकिल करके एक तहज़ीब को, एक कल्चर को दूसरे कल्चर से वाकिफ़ करवाते रहेंगे। तो और ये है कि वो परवरिश लौह क़लम करते रहेंगे। तो ये काम अदीबों का है, मुतरजिम का है, ट्रांसलेटर्स का है कि ये लोग जो है कलम की यानी पेन की खिदमत करते हैं, सर्विस करते हैं और जो है अपना काम आगे चलाते रहते हैं और इस तरह अदब में इजाफ़ा होता रहता है। तो मैं एक मरतबा फिर Mehak hyderabadi साहब को और आप तमाम को और यहाँ पर हमारे जो उर्दू राइटर्स मौजूद हैं उन सबको और तेलुगु राइटर्स हैं, शोरा हैं, उन सबको जो है मुबारकबाद पेश करती हूँ। आप सबका बेहद शुक्रिया और Mehak hyderabadi साहब का बेहद शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ पर कुछ दो बातें बोलने का मौका दिया। बेहद शुक्रिया। Thank you.